अस्सलाम वालेकुम and hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपको कोई रेसिपी नहीं दे रही हूँ, बल्कि आज मैं आपको घर पे cake flour बनाना सिखाऊंगी। cake flour हम केक्स में यूज़ करते हैं, आमतौर पे लोग बाहर से ख़रीदते हैं, लेकिन ये घर में बनाना बहुत ज़्यादा आसान है और सिर्फ 2 ingredients के साथ ही बन जाता है। cake flour के साथ केक बहुत ही ज़्यादा लाइट टेक्सचर का बनता है, सॉफ्ट और spongy बनता है। केक को अगर आप सिर्फ मैदा या ऑल पर्पस फ्लावर से बनाएंगे तो उसका टेक्सचर अलग होगा, लेकिन जब आप इसको cake flour से बनाएंगे तो ये बहुत ही लाइट बनेगा। तो ये सारी रेसिपीज़ जो आप देख रहे हैं ये मैंने cake flour से ही बनाई हैं। रिज़ल्ट बहुत ज़बरदस्त रहा है। घर का बना हुआ cake flour भी बहुत अच्छा काम दिखाता है। तो स्टार्ट करते हैं इसकी रेसिपी। तो यहाँ पे मैंने 1 कप मैदा लिया है, यानी ऑल पर्पस फ्लावर। ये 1 कप है, मेजरिंग कप मैंने यूज़ किया था यहाँ पे इसको नापने के लिए। अब इसमें से 2 टेबल स्पून मैं मैदा वापस निकाल रही हूँ। ये भी मेजरिंग स्पून है, मेजरिंग स्पून और कप से यूज़ करने हैं। और अब इसमें मैं 2 टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर ऐड कर रही हूँ। मतलब 2 टेबल स्पून मैदा आपने निकाल दिया तो उसकी जगह 2 टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर ऐड कर दें और इसको बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लें। आप इसको छान भी सकते हैं, लेकिन मैंने कभी छाना नहीं है, मैं हमेशा सिर्फ मिक्स कर लेती हूँ। रिज़ल्ट फिर भी अच्छा ही रहता है, लेकिन मिक्सिंग बहुत अच्छी तरह से करनी है ताकि कॉर्नफ्लावर मैदे में अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। बस ये दोनों चीज़ें आपस में मिक्स हो गई तो हमारा ये cake flour तैयार हो गया। इसको low gluten flour भी कहते हैं, cake flour भी कहते हैं। cake flour बाहर से लेने के बजाय अगर आप घर पे बनाएंगे तो बहुत ही आसानी से भी बन जाएगा। सिर्फ 2 ingredients हैं जो आम तौर पे घर पे अवेलेबल भी होती हैं और उससे ही ये बनेगा। और रिज़ल्ट मैंने इसका देखा है, बहुत अच्छा आता है घर के बने cake flour का भी। और ये सारी रेसिपीज़ अगर आप ट्राई करना चाहते हैं cake flour से तो मेरे चैनल पर मौजूद हैं, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। तो अब मैं आपसे मिलूँगी नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, bye bye and take care.